नमस्कार, Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव current affairs Program में मैं पुखराज करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत और आप सभी के सामने अपना नेक्स्ट वीडियो लेकर मैं आ चुका हूं। इस वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं, तो 4 से लेके 10 नवंबर तक के जो इंपॉर्टेंट current affairs हैं इनको प्रॉपरली अपन एनालाइज कर लेंगे, प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो बिना टाइम को वेस्ट करे क्या करते हैं, सीधा स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले आ गया क्या, एक खाली स्लाइड। और खाली स्लाइड है इसका मतलब आप क्या जान जाइए कि यहाँ पर कोई साहित्यकार आने वाले हैं। तो ध्यान रखना कोट साहित्यकार के लिए कि राम भगवान जो है ना, उनके मन में, राम भगवान के मन में क्या है, तो है रामायण। राम भगवान के मन में क्या है, रामायण है। समझ गए। अब करते हैं साहित्यकार और उनकी रचनाओं को। तो देखते हैं भाई, मन से याद रखना जो साहित्यकार हैं वो है कौन, डॉक्टर मन्नू लाल यदु। अब उनकी रचनाएं, तो राम से छत्तीसगढ़ श्री राम की कर्म भूमि। तो राम से क्या है पहला, छत्तीसगढ़ श्री राम की कर्म भूमि। अगला क्या है, तो है राम वन गमन। छत्तीसगढ़ श्री राम की कर्म भूमि। अगला क्या है, राम वन गमन। रामायण, तो रामायण से तीन रचनाएं। पहला क्या है, छत्तीसगढ़ की रामायण, ये शोध ग्रंथ है, समझ में आया, रिसर्च करके बनाया गया है। अगला क्या है, तो है छत्तीसगढ़ की रामायण बाल कांड। तो पहला छत्तीसगढ़ की रामायण, अगला है छत्तीसगढ़ की रामायण बाल कांड, और फिर क्या है, छत्तीसगढ़ की रामायण दंड कारण्य कांड। समझ में आया? तो क्या देखिए अपन, राम भगवान है ना, उनके मन में क्या है, रामायण है। तो राम से हमने क्या देखा, जो रचना है वो है छत्तीसगढ़ श्री राम की कर्म भूमि। इसके बाद क्या देखे, राम वनगमन। मन से मैंने क्या बताया, तो मन से बताया मैंने साहित्यकार का नाम डॉक्टर मन्नूलाल यदु। और रामायण, रामायण से क्या बताया है मैंने, छत्तीसगढ़ की रामायण जो एक शोध ग्रंथ है, फिर छत्तीसगढ़ की रामायण बालकांड, फिर क्या है छत्तीसगढ़ की रामायण दंड कारण्य कांड। समझ में आया? और लास्ट आपको याद रखना है इनकी आखिरी रचना एक और, वो है छत्तीसगढ़ी लोकोक्तियों का भाषा वैज्ञानिक अध्ययन। तो लास्ट मैंने क्या बताया, छत्तीसगढ़ी लोकोक्तियों का भाषा वैज्ञानिक अध्ययन। क्लियर? तो यहां पर हमने क्या किया, साहित्यकार को देख लिया और क्या देख ली, इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं। ठीक, चलिए अब बिना टाइम को वेस्ट करे आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले क्या करते हैं, लास्ट वीडियो के क्वेश्चंस को देख लेते हैं। हाल ही में छत्तीसगढ़ में केश शिल्प बोर्ड जो है उसके अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए, तो श्री नंद कुमार सेन जो है उनको किया गया था नियुक्त। अगला क्वेश्चन क्या था, छत्तीसगढ़ सरकार ने जो टोकन तुहर हाथ इस ऐप को बनाया वो किस वर्ग के लिए, किसान। आपको याद होगा धान खरीदी से संबंधित था। छत्तीसगढ़ सरकार इस वर्ष कितने लाख मीट्रिक टन धान का उपार्जन जो है उसका लक्ष्य रखी है, तो लगभग कितना है, 110 लाख मीट्रिक टन। और उसके बाद लास्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव में फसल कटाई श्रेणी में किस राज्य को प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? उपरोक्त में से कोई नहीं, ना उड़ीसा था, ना झारखंड था, ना राजस्थान था, क्या था छत्तीसगढ़। नृत्य कौन सा था, कर्मा। क्लियर है? तो मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो में। चलिए अब आ जाते हैं इस वीक के जो इंपॉर्टेंट न्यूज रहे हैं उन पर। तो सबसे पहले क्या है, कांगेर घाटी नेशनल पार्क, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान जो है उसमें पहली बार क्या किया जाएगा, तो पक्षी सर्वेक्षण किया जाएगा। ठीक है भाई, तो बर्ड सर्वे होगा, पहली बार होगा। कहां होगा, कांगेर वैली नेशनल पार्क। आपको पता होना चाहिए छत्तीसगढ़ में कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं, तीन राष्ट्रीय उद्यान है, तीन नेशनल पार्क है। पहला कौन सा है, तो पहला है गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान या नेशनल पार्क। क्लियर है ये? अब गुरु घासीदास नेशनल पार्क कौन से डिस्ट्रिक्ट में लेंगे, तो अभी के लिए आप इसे कोरिया मानिए, हालांकि इसका कुछ हिस्सा जो है वो मनेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट में चला गया है, बट क्या मानिए अभी के लिए कोरिया मानिए। ठीक है, इसको कब स्थापित किया गया था, तो इसको 1981 में स्थापित किया गया। इसका क्षेत्रफल या एरिया कितना है, तो 1441 स्क्वायर किलोमीटर्स। तो गुरु घासीदास नेशनल पार्क कोरिया, उसके बाद 1981 में स्टैब्लिश हुआ, एरिया कितना है 1441 स्क्वायर किलोमीटर्स। ये छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा लार्जेस्ट नेशनल पार्क है। अगला क्या है भाई, तो है इंद्रावती नेशनल पार्क।
अब इंद्रावती नेशनल पार्क या राष्ट्रीय उद्यान को 1978, 1978 में स्टैब्लिश किया गया, स्थापित किया गया, और इसका क्षेत्रफल कितना है? 1258 स्क्वायर किलोमीटर्स। आपको पता होना चाहिए ये छत्तीसगढ़ का सबसे पुराना ओल्डेस्ट नेशनल पार्क है। और तीसरा है ये कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान, कांगेर वैली नेशनल पार्क, जो कि छत्तीसगढ़ के कौन से जिले में है? तो बस्तर। अच्छा, इंद्रावती का जिला नहीं बताया, बीजापुर है ये। तो कौन सा जिला है? बस्तर जिला। अब ये जो बस्तर जिला है इसमें 1982 में इस कांगेर वैली नेशनल पार्क को बनाया गया या एस्टैब्लिश किया गया मान लीजिए, और इसका क्षेत्रफल एरिया कितना है? तो लगभग 200 स्क्वायर किलोमीटर्स क्या है इसका एरिया। तो ये हो गए छत्तीसगढ़ के तीन नेशनल पार्क। और भी कुछ चीजों को देखना है उसको मैं बताऊंगा। अब ये जो सर्वे है इसका आयोजन जो है ये 25 नवंबर से 27 नवंबर 2022 तक किया जाएगा। मतलब ये जो नवंबर का मंथ चल रहा है इसी महीने में 25 नवंबर से लेकर 27 नवंबर तक का क्या है, सर्वे है। मतलब तीन दिन का सर्वे, 25, 26 और 27। अब ये सर्वे कौन करा रहा है भाई? तो बर्ड काउंट इंडिया और birds and wild life of Chhattisgarh, इसके सहयोग से या इसके हेल्प से। तो बर्ड काउंट इंडिया और birds and wild life of Chhattisgarh जो है इसके सहयोग से इस सर्वे को क्या है, किया जा रहा है। ठीक है भाई। अब ये जो बर्ड सर्वे है या पक्षी सर्वेक्षण है, इसमें देश के 11 राज्यों के 56 पक्षी विशेषज्ञ जो हैं उनको क्या किया गया है, चयन किया गया है। क्लियर है भाई? ठीक है ये बात। अब कौन-कौन से प्रतिभागी पक्षी सर्वेक्षण में शामिल होंगे? देखिए, तो छत्तीसगढ़ के अलावा महाराष्ट्र के अलावा मध्य प्रदेश, कर्नाटक के अलावा तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, गुजरात, केरल, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, ये देखो कहां कहां भाग रहा है, राजस्थान से प्रतिभागी जो है क्या होंगे इस पक्षी सर्वेक्षण में या कहना चाहिए बर्ड सर्वे में शामिल होंगे। अब इन स्टेट्स को याद रखना है तो बहुत इजी है, मैं याद रखने का तरीका बता देता हूं आप लोग को, बहुत इजी। चालू करना वेस्ट बंगाल से, के बगल में आना झारखंड, उसके बगल में छत्तीसगढ़, के बगल में क्या है मध्य प्रदेश, इसके बगल में क्या है गुजरात, ऊपर जाना राजस्थान, नीचे आना महाराष्ट्र। अब महाराष्ट्र से आ जाना कहाँ, तेलंगाना से आंध्र प्रदेश से कर्नाटक से केरल। तो सब आपस में क्या है, जुड़ा हुआ है। 11 प्रतिभागी जो हैं, थोड़ा सा अच्छे से नहीं दिख रहा है लगता है, थोड़ा सा ना मैं इसको, अब सही आया। तो 11 प्रतिभागी जो है ना उसको मैंने आपको बता दिया, बिल्कुल सब जुड़े हुए हैं। वेस्ट बंगाल के बगल में झारखंड, के बगल में क्या छत्तीसगढ़, के बगल में मध्य प्रदेश, के बगल में गुजरात, ऊपर जाना राजस्थान मिला। नीचे आइए अब गुजरात से तो महाराष्ट्र लगा हुआ, तेलंगाना लगा हुआ, आंध्र प्रदेश लगा हुआ, कर्नाटक लगा हुआ, केरल। तो ये 11 प्रतिभागी हैं। क्लियर है? तो बहुत ईजिली अगर आप मैप पर देखेंगे तो आप क्या कर सकते हैं, याद इसे रख सकते हैं। अब क्या होगा, तो ध्यान रखिए ये जो सर्वे है, सर्वेक्षण, जो कि कितने दिन चलेगा, 3 दिन। कहां पर? कांगेर वैली नेशनल पार्क में। इसमें अलग-अलग पक्षियों के जो रहवास हैं, समझ में आया? तो अलग-अलग पक्षियों के रहवास जो हैं उसको क्या किया जाएगा, निरीक्षण किया जाएगा या इसको इंस्पेक्ट किया जाएगा। और यहां पाई जाने वाली जो पक्षियां हैं या बर्ड्स हैं, इनका क्या किया जाएगा, सर्वेक्षण या सर्वे। क्लियर है कि नहीं? तो 3 दिन तक क्या किया जाएगा, कांगेर वैली नेशनल पार्क में अलग-अलग पक्षियों के जो रहवास हैं उनको इंस्पेक्ट किया जाएगा, निरीक्षण किया जाएगा। रहवास मतलब एक तरीके से शेल्टर मान सकते हैं, तो बर्ड शेल्टर्स हैं उसको जा जाके इंस्पेक्ट किया जाएगा, निरीक्षण किया जाएगा और साथ में फिर धीरे से अपने आप ही क्या होगा, ये जो सर्वेक्षण है पक्षियों का ये हो जाएगा। क्यों, जाग देखो तो पता नहीं चल जाएगा जी कौन सा पक्षी है करके। क्लियर है ये? ठीक। तो इतनी चीजों को आपको ध्यान रखना है। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर इस स्लाइड में मैं देख लूं तो क्या-क्या चीजें आ सकती हैं, तो सबसे पहले आपको पूछेगा कि पक्षी सर्वेक्षण जो है ये कहां पर हुआ है, तो ध्यान रखना कांगेर वैली नेशनल पार्क, एक एमसीक्यू। सेकंड, कब से कब तक हुआ, सेकंड एमसीक्यू। थर्ड, किसने कराया। क्लियर है? तो ये 3 एमसीक्यूज जो हैं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है भाई। अब इसके बाद क्या करते हैं अपन, थोड़ा सा कांगेर वैली नेशनल पार्क के बारे में कुछ चीजों को अपन देखते हैं। तो क्या-क्या चीजों को देखना है, तो सबसे पहले मैंने आपको बताया कि ये जो कांगेर वैली नेशनल पार्क है, राष्ट्रीय उद्यान है, ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में है। 1982 में इसे बनाया गया। ये छत्तीसगढ़ का नवीनतम या न्यूएस्ट नेशनल पार्क भी है और सबसे छोटा नेशनल पार्क भी है, जिसका क्षेत्रफल एरिया कितना है, लगभग 200 स्क्वायर किलोमीटर्स। ठीक है। अब ये जो कांगेर वैली नेशनल पार्क है, बेसिकली इसमें से एक नदी बहती है या एक रिवर है, उसका क्या नाम है, तो कांगेर नदी। कौन सी नदी बहती है, कांगेर। एक बात आपको ध्यान रखना है कि ईयर था 1985, 1985 में इसे एशिया का फर्स्ट बायोस्फीयर रिजर्व घोषित कर दिया गया था। तो एशिया का फर्स्ट बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया 1985 में, लेकिन इस दिशा में आगे कभी कुछ काम हुआ कि नहीं हुआ इसके बारे में कोई इंफॉर्मेशन आज तक हम लोग को मिली ही नहीं, ना किसी गवर्नमेंट रिकॉर्ड्स में और ना ही किसी बुक में। तो आज अगर गवर्नमेंट रिकॉर्ड्स को देखें, मतलब एडमिनिस्ट्रेटिव रिपोर्ट जाकर देखें वन विभाग का, तो हमारे यहाँ सिर्फ एक बायोस्फीयर रिजर्व मिलता है, वो है क्या? अमरकंटक अचानक मार। इसका तो यही मतलब हो गया ना कि सिर्फ एक बायोस्फीयर रिजर्व है और वो अमरकंटक अचानक मार है। इसका तो यही मतलब हो गया कि Kanger valley national park biosphere reserve नहीं है। लेकिन ऐसा तो लिखा है कि 85 में घोषित किया गया था। और मैं आपको बता दूं कि cgpsc प्री में एक बार इस स्टेटमेंट को सही मान चुका है कि आज भी कांगेर वैली नेशनल पार्क क्या है, एक बायोस्फीयर रिजर्व है। इस स्टेटमेंट को उसने सही मान लिया है। समझ में आया? लेकिन प्रैक्टिकली ये बात सही नहीं है। वन विभाग के डेटा को देखोगे तो हमारे यहाँ एकमात्र बायोस्फीयर रिजर्व क्या है, अमरकंटक अचानक मार। ठीक है, इसके बाद आपको पता होना चाहिए छत्तीसगढ़ जो है इसका जो स्टेट बर्ड है, राजकीय पक्षी, जिसका नाम क्या है, पहाड़ी मैना। क्या नाम है? पहाड़ी मैना। मैला लिख रहा हूं गंदा वाला मैं भी। इसका साइंटिफिक नाम क्या है? ग्रैक्यूला रिलीजियोसा पेनिनसुलारिस। इसका यहां पर क्या किया जाता है? संरक्षण किया जाता है। पहाड़ी मैना के बारे में एक चीज ध्यान रखना, छोटे से काले रंग की पक्षी है, गले में पीले रंग का पट्टा होता है और इंसानों के आवाजों को जबरदस्त तरीके से इमिटेट कर लेती है, कॉपी कर लेती है। इसके अलावा यहां पर क्या है, तो है भैंसा दरहा। यहां पर प्राकृतिक रूप से नेचुरली क्रोकोडाइल कंजर्वेशन, मगरमच्छों का संरक्षण किया जाता है। ठीक है भाई, भैंसा दरहा हो गया, पहाड़ी मैना देख लिए। इसके अलावा यहाँ पर क्या पार्क है, तो बटरफ्लाई पार्क है। कहाँ पर? Kanger valley national park, Kanger घाटी राष्ट्रीय उद्यान। इसके अलावा एक चीज मैं आपको बताऊं और, छत्तीसगढ़ का एक जलप्रपात है जिसका नाम क्या है, तीरथगढ़, जो कि कौन सी नदी पर है, मुनगा बहार। तो कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि तीरथगढ़ जलप्रपात जो है वो छत्तीसगढ़ का अभी भी सबसे ऊंचा है, तो प्रैक्टिकली मैं बता दूं ऐसा नहीं है, बहुत सारे नए जलप्रपात मिल रहे हैं छत्तीसगढ़ में जिनका हाइट तीरथगढ़ से ज्यादा है। तो यहाँ पर ना दो नदी मिलती है आपस में, एक मुनगा और दूसरी बहार, ये दोनों आके तीरथगढ़ में झपा जाती है और झपाने के बाद क्या होता है, तो जलप्रपात बनकर नीचे गिरती है। तो तीरथगढ़ बहुत ऊंचा है, इस बात को याद रखना, सबसे ऊंचा है, इसकी अभी कोई प्रामाणिकता नहीं है। तो तीरथगढ़ वाटरफॉल जो है इसको कहा जाता है कि ये कांगेर वैली नेशनल पार्क जो है इसका एक छोर है, एक किनारा है। ऐसा भी आंसर किसने लिया है, तो पीएससी ने लिया है। कांगेर वैली नेशनल पार्क का एक छोर एक किनारा जो है तीरथगढ़ वाटरफॉल है, ऐसा आंसर भी ले चुका है, तो इसको तो मान लेंगे, कोई दिक्कत का बात नहीं है। लेकिन बायोस्फीयर रिजर्व वाला उटपुटांग है, ठीक। अब नेक्स्ट, इसके अंदर कुछ गुफाएं हैं। एक है क्या, कोटमसर। लोग इसे कुटुमसर बोल देते हैं, असल में ये जो गुफा थी ना कोटमसर गुफा, इसका नाम क्या था? गोपंसर गुफा असल में नाम था, गुप्त गुफा, गोपंसर गुफा। इसको प्रोफेसर शंकर तिवारी ने खोजा था, 2016 पर पूछा था क्वेश्चन। लेकिन हुआ क्या, गोपंसर नाम फेमस नहीं हुआ और ये जो गुफा था ना ये कोटमसर गांव के पास था, इसलिए कोटमसर गुफा के नाम से फेमस हो गया। तो जब ढूंढा गया था तो नाम क्या था, गोपंसर, लेकिन कोटमसर विलेज या कोटमसर गांव के पास था तो उसी गांव के नाम से क्या हो गया, फेमस हो गया। तो कोटमसर गुफा जिसको किसने ढूंढा, प्रोफेसर शंकर तिवारी। ये गुफा क्यों है फेमस, तो इसमें अंधी मछलियां हैं, ब्लाइंड फिशेस मिलती हैं, इसलिए बहुत फेमस है ये। तो इस फैक्ट को भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा यहां पर एक गुफा है क्या, कैलाश गुफा। कैलाश गुफा दो ठो है, जशपुर में है, बस्तर में है, समझ में आया, ठीक। और एक गुफा जो है यहां पर उसका नाम क्या है, दंडक गुफा। तो कहते हैं रामायण काल में एक राक्षस था जिसका नाम था दंडक, और उसी दंडक राक्षस की ये गुफा है। तो ध्यान में रखना, राक्षस का नाम क्या है, दंडक, और रहता था किस क्षेत्र में, जंगल, क्योंकि कांगेर वैली नेशनल पार्क तो जंगल है। तो दंडक राक्षस रहता था जंगल, और जंगल को हिंदी में क्या कहते हैं, अरण्य। तो क्या हुआ, दंडक धन अरण्य, नाम पड़ा क्या, दंडकारण्य। समझ में आया, दंडक प्लस अरण्य इज इक्वल टू क्या हो गया, दंडकारण्य। इसलिए छत्तीसगढ़ में बस्तर वाला जो एरिया है, आप रामायण कालीन नाम उसका क्या पढ़ते हैं, दंडकारण्य। क्लियर है? तो इतने सारे फैक्ट्स जो हैं आपको कांगेर वैली नेशनल पार्क के बारे में याद रखना है। ये किसी भी एग्जामिनेशन में एमसीक्यू के फॉर्म में बहुत इजीली पूछे जा सकते हैं। अगर मेंस की बात कहो तो सीधा सीधा कांगेर वैली नेशनल पार्क जो है इसके ऊपर आपको 60 वर्ड्स में लिखने को भी आ सकता है। तो 60 वर्ड्स में भी इन पॉइंट्स को लेके आप क्या कर सकते हैं, आंसर बना सकते हैं। चलिए <coughs> अब आगे बढ़ जाते हैं। अब नेक्स्ट देखिए, तो चेस खिलाड़ी हैं छत्तीसगढ़ की, नाम है क्या इनका, तो नाम है किरण अग्रवाल। ये न्यूज बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे ऐसा इंट्यूशन हो रहा है कि इसमें क्वेश्चन आने वाला है। ये इंडिया का जो चेस टीम है, शतरंज टीम, उनकी क्या बनी है, कोच बनी है। क्लियर है ये? तो ध्यान रखना, सुश्री किरण अग्रवाल जो हैं, इनको ऑल इंडिया चेस फेडरेशन जो है, अखिल भारतीय शतरंज महासंघ, ऑल इंडिया चेस फेडरेशन, इसने क्या किया है, भारत का जो शतरंज टीम है, इंडिया का जो चेस टीम है, उसका क्या बनाया है, कोच बनाया है।
तो बेसिकली है क्या, 13 नवंबर से लेके 23 नवंबर 2022, 13 नवंबर वही डेट है जिस डेट को आप इस वीडियो को देख रहे हो, संडे जी। तो 13 नवंबर से लेके 23 नवंबर 2022 तक श्रीलंका में क्या आयोजित हो रहा है, तो कॉमनवेल्थ चेस चैंपियनशिप। समझ में आया? और इस कॉमनवेल्थ चेस चैंपियनशिप में 16 सदस्यीय भारतीय टीम जा रही है, मतलब 16 मेंबर्स का टीम है इंडिया का, वो जा रहा है। और इसी टीम में कोच की भूमिका में कौन रहने वाली हैं, तो किरण अग्रवाल जी रहने वाली हैं छत्तीसगढ़ की। तो छत्तीसगढ़ के लिए बहुत बड़ा न्यूज है, किसी भी इंटरनेशनल इवेंट में हमारे यहाँ से नेशनल टीम का कोच बन के कोई व्यक्ति जा रहा है तो बहुत बड़ी बात है ये तो, ठीक है। इसके अलावा और कौन कोच को की भूमिका में रहेंगे, तो प्रवीण थिप्से जी रहेंगे, उसके अलावा वी रविचंद्रन जी रहेंगे, और इसके अलावा प्रसन्नजीत दत्ता जो है वो भी बतौर कोच शतरंज टीम जो है उसके साथ जाएंगे। ठीक है, ये बात कोई दिक्कत नहीं है। अब एक चीज ध्यान रखना, किरण अग्रवाल जी हमारे प्रदेश की, हमारे स्टेट की एकमात्र ऐसी महिला शतरंज खिलाड़ी हैं, फीमेल चेस प्लेयर हैं, जिनको क्या किया गया है, विमेन फिडे मास्टर का टाइटल दिया गया है वर्ल्ड चेस फेडरेशन के द्वारा। तो विमेन फिडे मास्टर का टाइटल मिला है वर्ल्ड चेस फेडरेशन के तरफ से। तो इतनी चीजों को ध्यान रखना है। अब एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो सबसे पहले जो बेसिक क्वेश्चन बन जाएगा वो इनके नाम से बनेगा कि इंडियन चेस टीम जो है उसकी कोच कौन, तो सुश्री किरण अग्रवाल। हालांकि इनके नामों को भी साथ में दे सकता है, बट चांस कम है इनके नाम को साथ में देने का, इसलिए क्योंकि छत्तीसगढ़ में बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है, तो मुझे ऐसा लगता है कि सिर्फ इनके नाम से डायरेक्टली पूछ सकता है करके। इसका ये मतलब नहीं कि इनके नाम से नहीं पूछ सकता, पूछ सकता है, ठीक, तो पूछ देगा। अगला क्वेश्चन बन सकता है कि सुश्री किरण अग्रवाल जो है ये किस खेल से संबंधित है, तो ये हमारे पीएससी का एकदम फेवरेट पैटर्न का क्वेश्चन है। सीधा पूछता है कि ये जो खिलाड़ी है ये किस स्पोर्ट या किस खेल से संबंधित है, तो ध्यान रखिएगा इस कंडीशन में किरण अग्रवाल जी चेस से संबंधित है। अगला क्वेश्चन क्या बन सकता है, कॉमनवेल्थ चेस चैंपियनशिप 2022 का कहां हो रहा है, तो श्रीलंका। अगला क्वेश्चन बन सकता है कब से कब तक, 13 नवंबर 23 नवंबर 2022। क्लियर है कि नहीं? फिर पूछ सकता है कि प्रदेश की एकमात्र महिला खिलाड़ी जिनको विमेन फिडे मास्टर का खिताब मिला है, तो उस कंडीशन में नाम किरण अग्रवाल आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है। ठीक है, मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा क्वेश्चन इस पे बन नहीं पाएगा, तो जो एमसीक्यू के टाइप के क्वेश्चंस थे वो मैंने आपको क्या किए हैं, बता दिए हैं। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं।
जांजगीर चांपा डिस्ट्रिक्ट में सर्वाधिक क्या हुई है, गौमूत्र की खरीदी। तो गोधन न्याय योजना है, इसके अंतर्गत आपको पता होना चाहिए कि 28 जुलाई जो कि क्या था, हरेली का दिन था, वर्ष था 2022, इस दिन से चार रुपए प्रति लीटर पर गौमूत्र की खरीदी छत्तीसगढ़ में स्टार्ट हुई। समझ में आया? ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना कब से स्टार्ट हुई है, तो 28 जुलाई, और तिथि भी याद रखना है क्या था, तो ये क्या था, हरेली मतलब सावन मास की अमावस्या। आपको पता होना चाहिए सावन मास की अमावस्या में हम लोग कौन सा त्योहार मनाते हैं, हरेली का त्योहार मनाते हैं। कृषि उपकरणों की पूजा की जाती है। क्यों की जाती है? तो हम ऐसा मानते हैं कि सावन के जस्ट पहले तक क्या हो चुका है, खेतों में बुआई हो चुकी है, तो इन्हीं कृषि उपकरणों एग्रीकल्चरल टूल्स के मदद से हमने बुआई की है। तो एक प्रकार से ये एग्रीकल्चरल टूल्स या कृषि उपकरणों को क्या करने का समय है, धन्यवाद देने का समय है, उनको thanks giving का समय है, इसीलिए। और इसके अलावा आप लोग को पता होगा कि गेड़ी बना गेड़ी चढ़ते हैं, ठीक है कि नहीं। इसी दिन हरियाली के प्रतीक के रूप में नीम का झाड़ जो है उसका टहनी तोड़ के क्या किया जाता है, यादव वर्ग के लोग घरों के सामने लगाते हैं सबके। उसके बाद लोहार लोग आके घर के चौखट में क्या ठोकते हैं, खिला ठोकते हैं। और इसी दिन क्या होता है, गोबर में ऐसे चार उंगली से मोटा चित्रकारी होता है, किसका, उसको बोलते हैं सवनाही। और सवनाही जो है चित्रकारी घर के बाहर क्यों किया जाता है, ताकि जो बुराइयां हैं बाहर की वो घर के अंदर क्या ना कर सके, प्रवेश ना कर सके। क्यों? क्योंकि हरेली के दिन क्या होता है, तो भयंकर जादू टोना भी होता है छत्तीसगढ़ में। तो इतना चीज तो हरेली के बारे में जानते होंगे। एक और चीज जानना कि गोधन न्याय योजना के अंतर्गत हरेली के दिन से ही चार रुपए प्रति लीटर में गौमूत्र की खरीदी भी स्टार्ट हुई है। अब छत्तीसगढ़ में सबसे ज्यादा जो है कहां पर हुई है, तो ध्यान रखना जांजगीर चांपा डिस्ट्रिक्ट है, अभी तक सबसे ज्यादा खरीदी वहीं पर हुई है। और कितने, तो नाइन टू टू एट, नौ हजार दो सौ अट्ठाईस लीटर गौमूत्र की खरीदी हुई है। तो सबसे ज्यादा हुई है मतलब कौन से स्थान पर है, फर्स्ट। अब ध्यान रखना इस गौमूत्र को यूज कैसे किया जा रहा है, तो इससे क्या किया जा रहा है, पेस्टिसाइड, कीट नियंत्रक बनाया जा रहा है। समझ में आया? तो कीट नियंत्रक या पेस्टिसाइड बनाया जा रहा है। तो पहले किसान क्या करते थे कि जो पेस्टिसाइड्स खरीदते थे वो केमिकल पेस्टिसाइड्स होते थे, तो इससे दो नुकसान हैं। पहला तो केमिकल पेस्टिसाइड्स कॉस्टली मिलते थे, किसान के जेब से पैसा खर्चा हो जाता था ज्यादा। सेकेंडली ये जो पेस्टिसाइड होते हैं इनसे फसलों पर या क्रॉप्स पर भी क्या होता था, एडवर्स इफेक्ट या प्रतिकूल प्रभाव पड़ता था, तो खाने वाले को भी नुकसान है। अब होगा क्या, जब पेस्टिसाइड्स कीट नियंत्रक जो हैं वो गौमूत्र से बनाए जाएंगे, एग्जाम्पल के लिए क्या है, ब्रह्मास्त्र है, जीवामृत है, तो सबसे पहले तो किसान को ये पेस्टिसाइड एकदम सस्ते में पड़ेगा, तो किसान जो है उनको क्या होने लगेगा, लाभ होगा। सेकेंडली जो फसल होगी, फसल भी कैसी होगी, क्लीन होगी, साफ सुथरी होगी, इससे खाने वाले को भी क्या होगा, बहुत कम नुकसान, या इवन कहना चाहिए कि जब कोई केमिकल डाल ही नहीं रहे हो तो फसल तो ऑर्गेनिक हो जाएगी बढ़िया सी, तो नुकसान नहीं होगा, खाने वाले का फायदा होगा। समझ में आया कि नहीं आया? तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है। अब अगर हम लोग क्या देखें क्वेश्चंस को, तो सबसे पहले क्वेश्चन क्या पूछेगा, गौमूत्र की खरीदी कब स्टार्ट हुई है, तो डेट भी याद रखना और सावन अमावस्या तिथि भी याद रखना। फिर पूछ सकता है कि इसमें फर्स्ट कौन सा है, तो जांजगीर चांपा जिला है। <clears throat> ठीक है भाई। अब अगर मेंस की बात करिए तो मान लीजिए गोधन न्याय योजना के बारे में आपको पेपर नंबर फाइव में थर्टी या सिक्सटी वर्ड्स में आ गया, तब आपको इसमें ऐड करना होगा कि गोबर खरीदी के अलावा चार रुपए प्रति लीटर में अब क्या किया जा रहा है, तो गौमूत्र की भी खरीदी हो रही है। इसके अलावा अगर आपके पास कोई कृषि से संबंधित ऐसा ऐसे आता है जिसमें आपको कृषि में, एग्रीकल्चर में इनोवेशन के बारे में लिखना है या सरकार के तरफ से नए एफर्ट्स के बारे में लिखना है, तो भी आप इस डेटा को यूज कर सकते हो कि सरकार गौमूत्र खरीद रही है, उससे जो है पेस्टिसाइड्स बनाकर किसानों को दिया जा रहा है, जिससे किसानों को सस्ते में पेस्टिसाइड्स मिल रहा है, जिससे कि फसल भी अच्छी है और किसानों को लाभ भी हो रहा है। इन फैक्ट्स को आप क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। मेरे को एक मिनट खांसी आने वाला है, <coughs> पानी पी लेता हूं। हम्म, आगे, ठीक है भाई। अब भानु प्रतापपुर विधानसभा जो है, यहां पर बाय इलेक्शंस, उपनिर्वाचन होने वाले हैं। ठीक है, तो ध्यान रखना छत्तीसगढ़ की जो मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी है, चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर हैं, नाम है क्या, श्रीमती रीना बाबा साहेब कंगाले जी। इन्होंने जानकारी दी है कि भानु प्रतापपुर विधानसभा जो कि एक्चुअली क्या हो गई थी, रिक्त हो गई थी। क्यों? क्योंकि यहां पर श्री मनोज मंडावी जी जो कि वहां के विधायक थे, उनका क्या हो गया था, आकस्मिक निधन हो गया था, डेथ हो गई थी। तो क्या किया जाएगा, अब भानुपुर, सॉरी भानुपुर बोलता हूं यार, भानु प्रतापपुर विधानसभा पर उपनिर्वाचन के लिए, बाय इलेक्शंस के लिए पांच दिसंबर को क्या किया जाएगा, वोट डाला जाएगा। और गिनती, काउंटिंग जो है वो कब होगी, आठ दिसंबर को होगी। तो पांच दिसंबर को वोटिंग है, आठ दिसंबर को क्या है, मतों की गणना है, काउंटिंग है। ठीक है, अब घोषणा होते ही क्या हुआ है, तो कांकेर डिस्ट्रिक्ट में क्या लग गया है, आचार संहिता, कोड ऑफ कंडक्ट प्रभावी हो चुका। ठीक है, तो इस बात को आपको ध्यान रखना है। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है इसमें से, तो पूछा जा सकता है कि मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी, चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर कौन है, तो श्रीमती रीना बाबा साहेब कंगाले जी, एक क्वेश्चन बन सकता है। सेकंड पूछ सकता है कि भानु प्रतापपुर उपनिर्वाचन में मतदान कब हुआ था, पांच दिसंबर। क्लियर है कि नहीं? अगर यहां से, अगर क्या कोई ना कोई तो जीतेगा, तो उसका नाम आपको ध्यान रखना है, वो सीधा सीधा एमसीक्यू के फॉर्मेट में पूछा जा सकता है। साथ ही आपको यह भी पूछ सकता है कि श्री मनोज मंडावी ये किस विधानसभा क्षेत्र से संबंधित है, तो भी आपको क्या लिखना है, भानुप्रतापपुर। ठीक, चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। बुजुर्गों, दिव्यांगजन और तृतीय लिंग, थर्ड जेंडर जो है, उनके लिए हेल्पलाइन और टोल फ्री नंबर जो है वो सरकार ने जारी किया है। ठीक है भाई, तो हमारे राज्य में जो समाज कल्याण विभाग है उसके द्वारा क्या किया गया है, तो जो बुजुर्ग हैं और जो दिव्यांगजन हैं, हैंडीकैप और थर्ड जेंडर वाले हैं, इन समुदायों के लिए एक हेल्पलाइन नंबर 155326 और एक टोल फ्री नंबर जो है, जो कि है अट्ठारह सौ दो सौ तैंतीस एटी नाइन एटी नाइन, ठीक है ना, eighteen hundred two thirty three eighty nine eighty nine, इसका संचालन क्या किया गया है, शुरू कर दिया गया है। तो बेसिकली है क्या, छत्तीसगढ़ में ऐसे बहुत से वृद्ध लोग हैं, ऐसे बहुत से कहना चाहिए कि एल्डरली ग्रुप है, जो कि घर में क्या है, अकेले रहते हैं, इनके संतान जो है वो प्रदेश से बाहर है, या तो इंडिया में कहीं है या विदेशों में कहीं है। अब इनकी आपात सहायता के लिए, मतलब इमरजेंसी सिचुएशंस में इनके हेल्प के लिए अभी तक हमारे स्टेट में, हमारे राज्य में कोई भी प्रॉपर व्यवस्था नहीं थी। अब इसी चीज को देखते हुए हमारे यहाँ मुख्यमंत्री जी ने 1 अक्टूबर को, जो कि क्या था, अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस, इसका याद होगा शॉर्ट्स निखत मैडम बना के डाली थी, उस दिन इन्होंने घोषणा की थी कि हम लोग कुछ ऐसा करेंगे, और कब से करेंगे, तो 1 नवंबर से, जो कि हमारे राज्य का क्या है, फाउंडेशन डे है, राज्य का निर्माण दिवस है। अब राज्य निर्माण दिवस 1 नवंबर तो निकल चुका है, ठीक है, तो ये फैसिलिटी जो है वो क्या हो चुकी है, चालू हो चुकी है। अब इस टोल फ्री नंबर पर क्या किया जा सकता है, तो जितनी भी विभागीय योजनाएं हैं, मतलब अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में से जो स्कीम चल रही है उनकी जानकारी ली जा सकती है इन लोगों के द्वारा। इसके अलावा आपातकालीन सेवाएं, इमरजेंसी सर्विसेज, इसके लिए कॉल किया जा सकता है, परामर्श लिया जा सकता है, कुछ शिकायत हो तो बताया जा सकता है। खासकर वृद्धजन जो हैं, अगर उनको पेंशन भुगतान से संबंधित किसी भी प्रकार की कोई समस्या आ रही है तो इस समस्या का भी समाधान हो सकता है। क्लियर है कि नहीं? ठीक, अब इसके लिए प्रतीक वाक्य क्या, वाक्य क्या बनाए हैं, तो सियान दिव्यांग और तृतीय लिंग सुरता रखी हो सब्भो झिन हल हो ही समस्या उही दिन। समझ में आया? तो ये प्रतीक वाक्य है, अगर बड़ा करेंगे ना तो यहाँ पर देखिए ये लिखा भी हुआ है। मैं थोड़ा सा ब्राइटनेस को कम कर देता हूं, आप लोग चाहो तो पढ़ भी सकते हो। क्लियर है? ठीक है। अब एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखते हैं क्या-क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो सबसे पहले <coughs> टोल फ्री नंबर्स आपको याद रखना है, एक तो हेल्पलाइन नंबर याद रखना है, एक क्या याद रखना है, टोल फ्री नंबर। इससे आपको पूछा जा सकता है कि ये किसके लिए है, तो बुजुर्ग, दिव्यांगजन और थर्ड जेंडर के लिए। इसके अलावा कौन चला रहा है, तो समाज कल्याण विभाग, ये पूछा जा सकता है।
इसके अलावा पूछ सकता है कि ये कब से स्टार्ट हुआ है, तो 1 नवंबर से स्टार्ट हुआ है। क्लियर है? तो समाज कल्याण से संबंधित अगर कोई भी ऐसे लिख रहे हैं तो उसमें इन नंबर्स के बारे में डाल सकते हैं या इन फैक्ट्स को यूज कर सकते हैं और बता सकते हैं इन नंबर्स के माध्यम से इस प्रकार की सेवाएं, कौन-कौन से प्रकार की योजनाओं के बारे में, इमरजेंसी सिचुएशंस के बारे में, परामर्श, शिकायत, पेंशन भुगतान, इन सभी सर्विसेज का लाभ दिव्यांगजन हो गए, उसके अलावा बुजुर्ग लोग हो गए और तृतीय लिंग के लोग हैं वो उठा सकते हैं करके आप ऐसे में यूज कर सकते हैं अगर समाज कल्याण वाला आ गया तो। अब आ जाते हैं इस बार के फाइनल टॉपिक पे। क्या है भाई फाइनल टॉपिक? तो फाइनल टॉपिक है राज्य स्तरीय युवा उत्सव। तो ध्यान रखना इसका आयोजन कब से कब तक, तो 12 से 14 जनवरी 2023 तक। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। और आपको ये भी जानना है कि 12 जनवरी जो है वो क्या है, स्वामी विवेकानंद की जयंती है। क्लियर है? तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो इसमें से बन जाता है वो है राज्य स्तरीय युवा उत्सव जो है इसका आयोजन कब किया गया, कब ऑर्गेनाइज किया गया था? तो 12 से 14 जनवरी। 12 को क्यों स्टार्ट किया? क्योंकि ये स्वामी विवेकानंद की क्या है, जयंती है। तो हमारे यहाँ जो राज्य है हमारा छत्तीसगढ़, उसके जो युवा हैं, यूथ हैं, उनको सांस्कृतिक गतिविधियों से जोड़ने के लिए, कल्चरल एक्टिविटीज से उनको जोड़ने के लिए और उनमें जो टैलेंट है, प्रतिभा है, उसको और क्या करने के लिए, निखारने के लिए युवा उत्सव 2022-23 का क्या किया जा रहा है, आयोजन किया जा रहा है। अब ये किस किस स्तर पर होगा? तो विकासखंड स्तर पर होगा, जिला स्तर पर होगा, संभाग स्तर पर होगा और राज्य स्तर पर। तो विकासखंड, जिला, संभाग और राज्य, मतलब चार स्तर पर होगा। इसमें दो एज ग्रुप होगा। पहला एज ग्रुप क्या है? तो 15 से 40, दूसरा है 40 प्लस। तो चार लेवल में होगा, दो एज ग्रुप होगा। क्लियर है? अब इसका आयोजन कौन कर रहा है? तो ध्यान रखना खेल एवं युवा कल्याण विभाग जो है इसका आयोजन कर रहा है। और फाइनली खेल और युवा कल्याण विभाग जो है उसके द्वारा जारी किए गए दिशा निर्देशों के अनुसार युवा वर्ग जो है उसमें 18 विधाओं में क्या होंगे, कॉम्पिटिशन्स होंगे। 18 अलग-अलग इवेंट्स में प्रतियोगिताएं होंगी या कॉम्पिटिशन्स होंगे। ठीक है। अब एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट है, तो एमसीक्यू के रूप में सबसे पहले कब हुआ, एक। अगला पूछेगा कितने स्तर पर, 4, विकासखंड, जिला, संभाग, राज्य। एज ग्रुप कितना, 2, 15 40, 40 प्लस। कौन करा रहा है पूछ सकता है, तो खेल युवा कल्याण विभाग। और लास्ट क्वेश्चन आपसे पूछेगा कितने इवेंट्स में कंपटीशन होगा, कितने विधाओं में, तो ध्यान रखना 18। तो इतने क्वेश्चंस इस स्लाइड से बन सकते हैं। मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, but pre point of view से इतने क्वेश्चंस बन सकते हैं। चलिए अब क्या करते हैं, तो इस वीडियो को एंड करते हैं कुछ क्वेश्चंस के साथ। तो पहला क्वेश्चन क्या है, छत्तीसगढ़ में पहली बार पक्षी, पक्षी सर्वेक्षण जो है उसका आयोजन किस राष्ट्रीय उद्यान में किया जा रहा है या होने जा रहा है? तो ये ऑप्शंस आपके सामने हैं।
अगला क्वेश्चन क्या है, तो हाल ही में छत्तीसगढ़ शासन के समाज कल्याण विभाग द्वारा हेल्पलाइन और टोल फ्री नंबर संचालन किस वर्ग के लिए किया गया है? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, तो छत्तीसगढ़ सरकार ने गौमूत्र की खरीदी कब से शुरू की थी? डेट्स आपके सामने हैं, बताइएगा, मैंने आपको वीडियो में बताया है। और उसके बाद सुश्री किरण अग्रवाल जो हैं वो किस खेल से संबंधित हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो मैं फिर से आपसे एक बार रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज आप लोग क्या करिए, जो भी आंसर्स हैं उसको कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए। और इसके बाद क्या करते हैं, तो इसके बाद आप सभी जानते हैं वीडियो खत्म कर देते हैं और क्या करेंगे, ठीक है। तो मैं आप सभी से मिलूंगा अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and take care.